Hello guys, welcome back to my channel. Let's learn farm animals. Today we will learn about farm animals. What are farm animals? Farm animals क्या होते हैं? Those creature जिन्हें हम वर्क के लिए और खाने की प्रोडक्शन के लिए रखते हैं, उन एनिमल्स को FarmAnimals कहते हैं। So let's start with farm animals. On first number we have horse यानी घोड़ा। This is horse. Horse को हॉर्स राइडिंग के लिए यूज़ किया जाता है। इसे एज अ कार्ट भी इस्तेमाल किया जाता है। पुराने ज़माने में इसे बैलगाड़ी की तरह यानी घोड़ा गाड़ी की तरह यूज़ किया जाता था। काउ यानी गाय। This is cow. Cow हमें क्या देती है? मिल्क देती है। Cow give us milk. गाय से हमें दूध मिलता है। On third number buffalo. Buffalo यानी कि भैंस। बफलो भी हमें गाय की तरह दूध देती है। Buffalo also give us milk. Next we have hen. These are hen यानी कि मुर्गियाँ। मुर्गियों से हमें अंडे मिलते हैं। मुर्गियाँ हमें क्या देती हैं? अंडे देती हैं। Hens give us eggs. और next number we have duck, बत्तख। This is duck. Duck also give us eggs. Duck भी हमें एग्स देती है, बट डक के अंडे मुर्गियों के अंडे के मुताबिक थोड़े बड़े होते हैं, साइज में बिग होते हैं। नेक्स्ट वी हैव शीप, भेड़। शीप को वूली एनिमल यानी ऊनी एनिमल भी कहा जाता है क्योंकि इससे हमें ऊन मिलती है। शीप की ऊन से सर्दियों के लिए स्वेटर बनाए जाते हैं। वूल से हम क्या बनाते हैं? स्वेटर बनाते हैं। और next number we have camel. Camel यानी ऊंट। इसे राजस्थान का घोड़ा कहा जाता है, रेगिस्तान का घोड़ा कहा जाता है। इस पर सवारी की जाती है, बोझा ढोया जाता है और ऊँटनी से हमें दूध भी मिलता है। डोंकी, गधा। डोंकी को सामान ढोने के काम में लाया जाता है। इसे पहाड़ी क्षेत्रों में यानी हिल स्टेशन पर यूज किया जाता है। These are farm animals. Hope आप सबको Video पसंद आई होगी। Thank you.